नमस्कार, टीएनबी में आप सभी का स्वागत है।
नमस्कार, The National Bulletin में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अरशद। Income Tax डिपार्टमेंट की तरफ से Pan को Aadhar से लिंक करने की घोषणा की गई थी, जिसकी तारीख 31 मार्च लास्ट डेट थी। लेकिन अगर आपने अभी तक अपने Pan को Aadhar से लिंक नहीं किया है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसकी तारीख को बढ़ा दिया गया है। अब आप 30 जून 2021 तक अपने Pan को Aadhar से लिंक कर सकते हैं।
Pan Card और Aadhaar Card से लिंक कराने की आखिरी तारीख 31 मार्च थी, लेकिन दिन भर Income Tax की साइट ठप रहने के चलते सरकार ने इसकी आखिरी तारीख आगे बढ़ा दी है। इस बीच आप चाहे तो ऑफलाइन भी अपने Aadhar को Pan से लिंक कर सकते हैं। बता दें कि Income Tax की साइट 31 मार्च को क्रैश रहने के चलते सरकार ने करदाताओं को राहत दी है। अब Aadhar को Pan से लिंक करने की आखिरी तारीख आगे बढ़ाकर 30 जून 2021 कर दिया गया है। हालांकि सरकार ने इसके लिए कोविड 19 की चुनौतियों का हवाला दिया है। अगर आपने अभी तक अपने Pan Card को Aadhar से लिंक नहीं किया है तो आप 30 जून तक लिंक कर सकते हैं, वरना आपका Pan Card निष्क्रिय हो जाएगा। इसके अलावा आयकर कानून के तहत आपको एक हजार रुपए जुर्माना देना पड़ेगा। लिंक नहीं किया तो निष्क्रिय हो जाएगा Pan. केंद्र सरकार ने वित्त विधेयक 2021 के तहत आयकर कानून 1961 में जोड़ी गई धारा 234 एच को पारित करा लिया है। लोकसभा में इसे 23 मार्च को पारित किया गया। धारा 234 एच के तहत अगर आप सरकार की ओर से तय की गई अंतिम तारीख तक अपने Aadhar को Pan से लिंक नहीं करते हैं तो आप पर अधिकतम एक हजार रुपए जुर्माना लगाया जाएगा।
आइए अब आपको Pan को Aadhar से कैसे लिंक करते हैं उस तरीके को बताते हैं, जिससे आप आसानी से अपने Pan को Aadhar से लिंक कर सकते हैं।
सबसे पहले Income Tax की Website पर जाएं। इसके बाद Aadhaar Card में दिया गया नाम, Pan नंबर और Aadhaar number एंटर करें। Aadhaar Card में सिर्फ जन्म की साल मेंशन होने पर स्क्वायर पर टिक करें। इसके बाद आप कैप्चा कोड एंटर करें। इसके साथ ही आप लिंक आधार बटन पर क्लिक करें, जिसके बाद आपका Pan Aadhaar से लिंक हो जाएगा। एसएमएस भेजकर Pan को Aadhar से लिंक करने का तरीका, इसके लिए आपको अपने फोन पर टाइप करना होगा U I D P A N। इसके बाद 12 अंकों वाला Aadhaar number लिखें और फिर 10 अंकों वाला Pan नंबर लिखें, जिसके बाद आप 567678 या 56161 पर मैसेज भेज दें।
अगर आपका Pan Aadhaar से लिंक है या नहीं, इसके बारे में जानना चाहते हैं तो आइए हम आपको पूरे प्रोसेस के बारे में बताते हैं कि कैसे आप पता कर सकते हैं कि आपका Pan Aadhaar से लिंक है या नहीं।
Income Tax विभाग की Website www.incometaxindiaefiling.gov.in पर जाएं, जिसके बाद क्विक लिंक टैब पर लिंक Aadhaar पर जाएं और अपना स्टेटस चेक करें।
साथ ही स्टेटस चेक करने के लिए आधार और PAN Card की जानकारी भरें। उसके बाद अब व्यू लिंक आधार स्टेटस पर क्लिक करें। अब आपको पता चल जाएगा कि आपका आधार PAN Card से लिंक है या नहीं। एसएमएस से भी कर सकते हैं पता। आप एसएमएस के जरिए भी अपने पैन आधार का स्टेटस पता कर सकते हैं। इसके लिए आपको 567678 या 56161 पर आपको एसएमएस करना होगा। आपको U I D P A N 12 अंकों का Aadhaar number, 10 अंकों का PAN नंबर लिखकर एसएमएस करना होगा।
फिलहाल पैन को आधार से लिंक करने की तारीख को बढ़ा दिया गया है। अगर आप बताए गए प्रोसेस को फॉलो कर देंगे तो आप आसानी से अपने पैन को आधार से लिंक कर सकते हैं।
खबरों में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी updates के लिए आप लॉगिन कर सकते हैं W W dot the National Bulletin dot in.